तो OnePlus की तरफ से काफ़ी interesting news जो है वो सामने निकल के बाहर आई है और ये जो news है वो OnePlus TV से related है व्योंकि बहुत दिनों से हम सुन रहे हैं कि OnePlus TV launch होने वाला है ऐसा वैसा लेकिन कल के दिन Instagram पे OnePlus ने officially ऐसा बताया है कि OnePlus TV जो है वो September यानि कि next month में launch हो रही है लेकिन उससे भी जादा interesting चीज यह है कि बहुत ही जादा तेजी से growth कर रहा है चाहे वो Xiaomi की TVs हो या फिर VIEW की TVs हो और भी ऐसी smart TVs जो है Chinese smart TVs जो है वो काफी ज़ादा growth कर रही है इंडिया में आके तो OnePlus ने ऐसा decide किया है कि इंडिया जो है वो सबसे पहली country होगी जहाँ पे वो लोग OnePlus TV को launch कर देंगे तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि OnePlus TV में आपको क्या specification मिलेगी और कौन-कौन से screen size में यह launch होगा तो guys इस वीडियो को आप लोग अच्छे से देखते रहे हैं और सबसे important अगर आप लोगों ने चैनल को subscribe नहीं किया है तो नीचे एक subscribe button होगा red से color का उसको just आपको press करना है subscribe हो जाना है उसी के side में आपको notification का bell icon भी दिख रहा होगा उसको भी press कर लीजे ताकि ऐसी informative वीडियो यह जब भी लेकर आप लोगों को notify हो जाए तो बिना किसी time भी इसके हम वीडियो भी शुरुवात करते हैं मेरा नामे नमन आप देख रहा है techplusguidress.com Let's get started इतने सालों से OnePlus पूरी तरीके से smartphone बनाने में busy हैं और एक से बढ़कर एक premium smartphone जो है अपनी oneplus tv के साथ क्योंकि oneplus का जो है एक मुझे approach बहुत ही ज्यादा interesting लगता है वह यह कि oneplus जो है कुछ चीजों को बहुत strictly follow करता है सबसे पहला तो यह है कि भाई वो premium level की चीजे देता है वो भी कम पैसों में जैसे कि अगर मैं compare करता हूँ Samsung, Apple जैसी महंगी महंगी brand को अगर वो जो है टक कर दे रहा है अभी भी कम पैसों में जो है अच्छे specification हमें देता है उसके साथ साथ वो जो है community से बहुत ही अच्छे तरीके से जोड़ा होता है लोगों की सुनता है फिर अपने product को develop करता है क्योंकि इस तरीके से लोगों का trust level बहुत जादा develop हो जाता है और यह OnePlus ने पूरी तरीके से प्रूफ कर दिया है कि community ही सब कुछ है trust level जो OnePlus के लिए लोगों का है वो बहुत ही जादा high level का है मैं भी OnePlus 6 use कर रहा हूँ और यह जो वीडियो है वो भी OnePlus 6 phone से shoot कर रहा हूँ तो भाई मुझे जो है काफी जादा पसंद आता है OnePlus के phone OnePlus TV जो है वो एक तरीके से पूरा एक नया device होने वाला है OnePlus के लिए तो भाई OnePlus के CEO के दौरा जो है इस statement को explain इस तरीके से किया गया है कि भाई बहुत ही जादा मैनत लगती है किसी भी एक नय प्रोड़क्त को start करने में चाहे वो कोई भी प्रोड़क्त हो तो भाई OnePlus के लिए भी जो है काफी जादा मुश्किल रहा है यह क्योंकि scratch से ही जो है इस प्रोड़क्त को उनको बनाना पड़ा है चाहे वो उसका user experience हो चाहे वो hardware हो तो भाई OnePlus को जो है करीब करीब दो साल से जादा लग जया है OnePlus TV को बनाने में तो भाई फाइनली अगले महीने याने की September में अब OnePlus TV देखने को मिल जाएगी अब अगर बात करें OnePlus TV के specification के बारे में तो guys यह जो है हमें 4 screen sizes में देखने को मिलेंगे वो screen size होने वाले है 43 inch, 55 inch, 65 inch और last में 75 inch यह 4 screen size हमें देखने को मिलेंगे लेकिन 65 inch और 75 inch जो है वो इंडिया में launch नहीं होगा वो सिर्फ और सिफ US और China में ही launch होंगे यह दोनों जो variant है वो इंडिया में इतने जादा popular नहीं है जितने 55 inch और 43 inch है और अगर मैं बात करूँ इनके screen resolution की तो यह जो है दो screen resolution के साथ आएंगे पहला जो होने वाला है वो full HD वाला होने वाला है वो हमें 43 inch और 55 inch में देखने को मिलेगा OnePlus की तरफ से यह भी confirm किया गए कि भाई उनकी audio और video quality तो भैतर होगी ही होगी लेकिन उसके साथ-साथ उन लोगोंने smart interconnectivity पे जाता ध्यान दिया है यानि कि TV को पूरी तरीके से smart बनाने की कोशिश की है smart in the sense कि भाई यह जो है obviously Android TV पे ही आएगा लेकिन इसमें उनकी तरफ से और भी अच्छा user interface जो है OnePlus की तरफ से देखने को मिलेगा जैसे कि अभी हमें stock Android देखने को मिलता है OnePlus के phone में लेकिन oxygen waste उसे और भी जादा बहतर बनाता है उसी तरीके से जो है OnePlus की तरफ से एक अच्छा operating system हमें OnePlus TV में देखने को मिलेगा अब अगर मैं बात करूँ कि इसमें और भी क्या extra feature हमें देखने को मिलते है तो भाई सबसे interesting feature जो मुझे लगा है वो यह कि ऐसा सोना जा रहा है कि OnePlus TV में integrated हमें camera देखने को मिलेगा अब बात करें कि इसका price क्या होगा इंडिया में तो guys OnePlus TV का जो price है वो ऐसा सोना गया है कि 45 से 50,000 रुपीज हमें देखने को मिलेगा जितना बाखी की TVs हमें provide कर रही है उतना ही जो है OnePlus TV में हमें मिलेगा जैसे Xiaomi हुआ या VIEW हुआ यह भी अपने 55 inch का जो price है 50,000 रुपीज तक ही उन लोगों ने रखा है लेकिन मुझे ऐसा personally feel होता है कि 50 से थोड़ा सा ऊपर जाएगा क्योंकि ऐसा सोना गया है कि OLED वाला जो display है पैनल है वो भी OnePlus लेकर आएगा तो थोड़ा सा high जा सकता है OnePlus TV में हमें एक और update देखने को मिलेगा वो रहेगा इसका Bluetooth version यानि कि इसमें Bluetooth 5.0 देखने को मिलेगा तो भाई Bluetooth 5.0 काफी बढ़िया और strong connectivity हमें provide करता है क्योंकि कि किसी भी smart TV में Bluetooth का अच्छा होना काफी जादा important होता है क्योंकि मैं MI TV यूज़ कर रहा हूँ तो उसमें अगर मैं थोड़ी दूर जाके अपने Bluetooth headphone को यूज़ करता हूँ तो connection जो है audio synchronization जो है वो आगे पीछे हो जाती है लेकिन इसमें अगर Bluetooth 5.0 हमें देखने को मिलता है तो Bluetooth connectivity हमें बहुत ही strong देखने को मिलेगी तो कुछ दिनों बात और भी अच्छी specification सामने निकल के बाहर आ जाएगी OnePlus TV के जैसे जैसे दिन पास आएंगे release के और भी अच्छी specification जो है इसकी सामने आ जाएगी तो जिसके बारे में मैं Instagram पे आप लोगों को बताता रहूँगा तो प्लीज जाके मेरा पेज जरूर चेक करिए और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज गैस एक लाइक जरूर दीजे आपनी तरह से ताकि मैं आपकी एक लाइक की वाई से मोटिवेट हो सकूँ और और बी अच्छ अच्छी वीडियो जो है आप तक लेक और अपास